असलाम अलेकुम नमस्कार स्रियाकाल और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ यू हमें जी जॉइन किया है डॉक्टर मुक्तादरी खान साब में बहुत शुक्राइब सार आजा पाएं थैंक यू सो मच थैंक यू वेरी मच अर्दू जी और आपके सुनने देखने चाहने वा इंडिया जा रहे हैं उनके ओपर भी लेकिन उससे भी पहले इम्रान झान साब जो है वो जेल से रहा कर दिया जार आजाएगा और उनका जो अदालत में नहीं के कहा कि जी वो जा सकते हैं रहा हो सकतेbaar है और लेकिन उससे पहले कि खान साब भारत है एक बार फिर वो साइफर केस के अंदर अंदर हो गए जैपकर तोशा खाना केस जो है उसमें कहा गिया था कि उनको रहा किया जा रहा है आप इमरान खान के फ्यूचर को कैसे देखते हैं आपके क्याल से यह बात भी हमारे हैं की जारी कि शायद अब इमरान खान बाहर जाने को तयार हो जाए तो शायद किसी और कंट्री में उनको जाने की पर्मिशन मिल जाए लेकिन बिजली के बिल लोग जला रहे हैं महंगाई बहुत है ड हो जाएगी लोग खुद कुशिया कर रहे हैं आपके ख्याल से यह क्या हो रहा है और यह संभाल पाएंगे यह लोग जो गर्मेंट में है या ऐसे ही चलता रहेगा देखिए इमरान कान की पहली तो बात यह कि मुझे लगता है कि यह इसलामाबाद का जो कोट है क्या इनका माइके का कोट है जो हमेशा इनको रिलीव दे रता है तो इस लाइक सेंग के यू कन टेल के कौन से कोट में इनकी पेशी हो रही है उससे आप पहले ही डिसाइड कर ले सकते हैं कि यहां पे इनकी रिहाई होगी या नहीं होगी तो देट वासर्प्राइग और उसमें भी का पैची सस्पेंड हुई है उनका सजा सस्पेंड हुई या जेल सस्पेंड हुई है या जो कन्विक्शन है उसको सस्पेंड किया अगर उनको जेल से रिया कर दिया अनॉंसमेंट वो है बट इस कन्विक्शन स्टिल स्टैंड सो वो एक कन्फूजन है मैं देखा कि शहबाद शरीफ भी उस पे ट्वेट कर रहे हैं कि अलग अलग चीज़ है दूसरी चीज यह है कि यह जो जो साइफर का जो केस है वो स्पेशल कोर्ट में है मेरे खिराँ से यहां से आर्मी डारेक्ट कंट्रोल कर सकती है and they will probably decide के इनका future क्या होगा and the fact के उनको गोर्ट से रिलीफ मिलने के बावजूद भी उनको रहा नहीं किया गया that shows के they are probably not going to let him come out जब तक के deal नहीं होती है I'm sure के अभी तक उनको proposals मिल गए होंगे क्या आप country छोड़के चले जाएं वगरा वगरा and not only that मेरे खाल से वहां जाने के बाद भी कुछ कंडिशन होंगे के you cannot act like the chairman of Pakistan तरही के इंसाफ from overseas वहां जाके ये government in exile बनाने के काबिल है he could think of it अगर आपी तक नहीं सुने तब तो मैंने तो कह दिया right so the idea will float around that government in exile बनाने लंडन में बैट कर so he could do a lot of tricks from there which will be troublesome और अब ऐसे भी कुछ काम नहीं है उनको अशा नहीं कि रोजी रोटी कमाना है he is 70 years old he can time pass के लिए वह पंगे ले सकते पागिस्तान की पॉर्ट के साथ और जो भी government जीत के आथ so he will be a troublemaker whether he is here or there तो अब यह मतलब यह चाहेंगे के ठीक है यह पॉलिटिक्स के बाहर हो जाए एक्जाइल में जाके कुछ भी कर ले थोड़े देर के बाद वो थंडा पड़ जाएगा so मेरे खाल से what is going to happen is के उनके सामने कोई proposal अलड़ी कर दिये होंगे या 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 वेटिंग पर हिम अगर उनको बहुत जादा तकलीफ हो रही है ना जेल में जो अगर आप थोड़ा rumor में उनको अगर सुझे that he can't be without certain things तो अगर जेल में उनको बहुत जादा तकलीफ अगर हो रही है then he might make a proposal ठीक है मैं चला जाता हूं बाहर या मैं विड्रा हो जाता हूं politics में से या मैं PTI को बढ़ा I don't know what proposal he can make तो उसके बाद शायद कुछ arrangements हो but I don't think he's coming back मतलब अगले election में he's not going to be a major force unless के फाउज में कुछ एक major coup हो जाए internal जब तक वो नहीं होता जब तक फाउज अगर आप देखे आप काफी stable हो गया बक्वास से press conferences नहीं कर रहा है कोई भी you are not hearing number two number three number four के बयानात नहीं आ रहे हैं जैसा पहले आ रहे हैं तो you can see के the general Munir Tahaab has imposed discipline on the army और वो एक आवास से बोल रही है so the military is kind of come back in its own तो मुझे नहीं लगता के unless कोई major event हो फोज के अंदर इम्रान I don't think it's coming back into politics और जहां तक आपके बिजली का जो सवाल है वो तो I had already predicted के IMF का first function ही होता है के वो subsidies कटी है आज जहां भी जाया मुझे याद है मैं Jordan में वहां पे बहुत ही मज़िद है downtown में वहां नमास पढ़के निकला इतनी धूम पत्थरवाद ही चल रही थी because IMF ने रोटी पे से subsidies निकल वा दिये थे Jordan के तो एकदम रोटी जो ब्रेट थी वो इतनी महंगे हो गई थी कि लोग protest कर रहे थे that was my personal direct experience के IMF के साथ जो हुआ था फिर मैं आके उसको काफी रेर I studied and I was surprised के जो government के पास पैसे खतम हो जाते हैं IMF says how can you afford subsidies when you don't have the money? वो simple the logic है it is like saying आपने मुझसे पैसे बॉरो किये या आप मुझसे पैसे मांगने आ रहे हैं and saying Dr. Khan साथ मुक्तजर मुझे आपना एक साल के लिए 10,000 डॉलर का लोन दे और फिर मैं वापिस कर देंगा आप Mercedes में आ रहे हैं यह Mercedes क्यों afford कर रहे हैं आपने इसे बेचे हैं फिर बाद में देता हूं या ना देता हूं आप आजाए नियॉन वो टाटा की चोटी सी गाड़ी आती है वो ले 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 and then we will talk so that is what IMF is saying के पहले आप अपने खर्टे कम करो उसके बाद you will be able to pay back and one of the things they always go after is subsidies or they don't care के subsidy कहते हो अगर यह bread पे भी होती दवाएं पे भी होती ना काटते जरूर है subsidies तो पता यह चला है कि आपके जो सबसे ज़्यादा बड़ा इंपोर्ट है जो सबसे ज़्यादा आपका foreign currency consume करता है वो oil and natural gas जिसके basis पे आप electricity produce करते हैं तो दो चीजें हो गए है एक IMF ने कहा किया subsidy काटे दूसरा inflation के वज़े से Ukraine की जंग के वज़े से जो खीमतें बढ़ गई है तेल में वगारा उससे आपकी imports की खीमत बढ़ गई है and the government has to collect it from somebody इसलिए वो बट बट नैचरल है के electricity in fact अभी जो आपकी bills है na that is what it should be यहादे अभी जो आपके current bills जो नहे आए हैं जो लोग social media पे लगा रहे हैं to show के कितना spike को आपकी subsidy निकल गई है so what they have to realize कि that is the real actual cost of energy for Pakistan right now so या तो पाकिस्तान वो gas pipeline जो इराम के साथ नहीं हुई वो बनाए या they have to somehow improve the condition और आप देखें क्योंके dollar की खीमत इतनी जादा हो गई है तो आपको जो आप खरीद रहे हैं ना बाहर से वो और महेंगा पड़ेगा रुप्यों मिल समझे ना बिल्कॉल आइंडरस्टाइब तो बिजली जो खरीद रहे हैं वेदर यह बाइंग इस नाच्रल गास which is converted to electricity या पेट्रोल गास रिगुलर पेट्रोल ऑईल जिससे एलेक्रिसिटी जिन्रेट हरी और मैं देख रहा था पढ़ रहा था मैं इसके बारे में आपको पता है किसी एनलिस्ट ने पाकिस्तान के अगर इंडर्स वाटर ट्रीटी अगर इंडर्स वाटर ट्रीटी आसे 10-15 साल पहले हो जाते हैं तो आपके पास भी एलेक्रिसिटी जांसे बढ़ जाते हैं तो इसको ठपा रोक के रखे वे हैं तो देरा लॉट्स अब पाकिस्तानी अवाम ना सिर्फ अपने ये जियो पोलिटिकल अप्सेशन ले लें ये इसलामी हुकूमत को ले लें ये दोनों के अलावा वो बिचारी कह सकते हैं आप के वो एक्स्ट्रीमी कंटिन्यूस कंसिस्टेंट बैड गवर्नेंस का शिकार बनी विया मुसलसिल गलत डिसिशन्स ले रहे हैं एक के बाद एक एक बाद एक एक बाद एक एक बाद एक एक बाद एक हसम खाली है के सही डिसिशन नहीं लेंगे हम जहां तक के गवर्नेंस का सवाल है इसका नतीजा है and I don't think I don't know why the public is not मतला इस पर क्यों नाराज नहीं हो रहा है इमरान खान को रेस्क कर लिया इतना धुम कर लिया लेकिन गलत डिसिशिंस होते है न पॉलिसी के यह नहीं कि आप जाके प्रोटेस्ट करें के बिजली की बिल जादा आ गई मैं सुना कि कोई एक इसमें तो खुदकशी कर लिया बिल अपने गले में लोग गए सर दो गए इसलाम में तो हराम है ना खुदकशी करना देखें आप पहले इमान भी गया और वो भी गया but what they should have done is कि भाई गवरनर्स अच्छी क्यों नहीं है और उसके लिए you need a lot of public intellectuals जो अखबारात में बायानात करें लेकिन ये तो मैं सुना कि मस्जिद के loudspeakers से आ रहे इशारे के ये प्रोटेस्ट करें electricity bill के वगरा but you need to have a civil society जिसमें policy का discussion हो के policy सही क्यों नहीं आ रहे सर बहुत सी लोगों का ये भी ख्याल है के पाकिस्तान एक गरीब मुल्क नहीं है बलके mismanaged group है मुल्क है जो के जिसको के कहना चाहिए के जो जो management है जो पाकिस्तान को manage करते हैं चाहे वो agencies हो चाहे वो politicians हो उनसे ये country को manage नहीं किया जा रहा आप कहां तक इस बात से agree करेंग let us say के बहुत सारी काली धंदे ये वो काफी चलते हैं इतना चलते हैं के double कर लें अगर आप उसको double भी कर दें तो that is 700 billion dollars तो आपका per capita GDP कुछ 3000 के खरीब आ जाता है उससे that is not a rich country that is poorer countries में आता है तो आपके पास एक छोटा सा तबखा है जो पड़ा लिखा है जो government में है या मतलब छोटा private sector है छोटा public sector है और छोटा यूं कैसे आंट्रपेरियरल इलाखे उस वो लोग are better off than most people in South Asia for example मैं अभी एक बंगलादेशी प्रोफेसर से बात कर रहा था जो पाकिस्तान से यूएस आई तो मुझे बता रहे थे के उन्हों बड़ी हैरत से कह रहे थे के जो प्रोफेसर्स हैं पाकिस्तान में उनकी तंखाएं और प्रोफेसर्स के नाम और प्रोफेसर्स के नाम लेकर मजाख उड़ा रहे थे कि इन्होंने पिसले 15 साल में कुछ लिखा नहीं है लेकिन ना सिर्व इनको तंखाएं भी मिलती जमीन भी बहुत देते हैं सुना में प्रोफेसर्स को वगरा सोजियर मेकिंग बेगम को नाम प प्राइट शेक्टर में भी है वह स्टेट से ना ठलेक करती तो घर की केटी समंझ के तरह्म कुल कर रहें स्टेट को इससद आफिन्ट वह बिस्टाइट को लुट रहा है मत्यब जो स्टीग पुलिक xdao there is a small लेगिन जो बाकिक है वो बहुत पीचे है, लिटरसी लेवल लेकले, आप सबसे कम हैं, साथ एजिया में, पाकिस्तान के, शायद अफगानिस्तान से बहुतर हो बस, but other than that, they are behind in education, investment, मैं पहले मजाग से कहता था, but I found out that this is a fact, कि मैं यह यह से आता हूं, और वो तो है सार, बजट सबसे कम होता है, education का बजट जो है, वो सबसे कम रखा जाता है, गमिन किस तरफ से, अब मैं जिस शहर में रहता हूं, तक्रीबन पॉने 2% PhD से हैं, शहर की आबादी, और और नियरली 45% college degree holders है, यानि हर दूसरा बंदा college pass है, तो आप देखने, that is a rich country, यहां पर investment हुआ है, college में, life expectancy देख लें आप, या per capita income 70,000 से जादा है, यहां डेलवेर की तो उससे भी जादा है, अमेरिका की average 70,000 हो गई है, so I don't think the country is rich, the country can be better off, इसमें कोई शक्की बात नहीं है, और, it's like saying के आप पिछले, 96, 80 से आप self goal पे self goal कर रहे, अब scorecard देख रहे हैं के, अरे भाई 50, zero down है, जाहर है, आप खुदी अपने goal मार रहे हो, right, this country is not just, बात, मुल्क ऐसे हैं जो try कर रहे हैं और struggle, यासा इंडिया 70s, 80s, 90s में, वस त्राइए वस त्राइए वहारे हाँ, तीन चार परसंटे ग्रोथ हो रहे थी, बात गलत था, बहुत आदा सोशलिसम था वगरा, बट आपके पास वैसा नही है, यू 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 बट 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 आपके पास वैसा नही है, इस यू बिगएस प्रॉब्लम? बट मियां जा रहे हैं, ठख जाएंगे, तीन लंभी फ्लाइट है, वहां पर पहले इंडिया जाएंगे, फिर वहां से वियतनाम जाएंगे, तर बस गिरे नहीं, बस गिरे नहीं, वह गिरते पड़ते बहुते हों, और फिर वहां से, he's going to go to Alaska, September 11th, वह Alaska में मनाएंगे, वहां पर शायद तक्रीश देंगे September 11th, यह पूरा गोल पिर के आ रहे हैं, उस जमीन के, he's going to perform a full around the world, इस तरह जाएंगे इंडिया, फिर वियतना, फिर गोल पिर के Alaska, फिर वहाफिस आ जाएंगे, तो तवाफ कर रहे हैं, पूरे प्लानेट का, see, it's an important meeting, इसमें कोई शक्की बात नहीं है, अब यह है, कि I hope के इंडिया के जो, दीखिए, यह conference से पहले शेरपाज मुलके एक चीज होती है, शेरपाज होते हैं, बेर दे नेगोशियेट के conference के agenda क्या होगा, मेरे खाल से final communicate का भी एक चोटा मुटा first draft लिख लिया भी होगा, and they will go back and forth, इंडिया के लिए यह बहुत एहम है कि G20 में consensus हो, और एक consensual communicate निकले, दोनों बड़े meetings जो पहले हो चुके हैं, foreign ministers की अगर आपको याद है, finance ministers की, दोनों में consensus नहीं आया, तो basically India had to issue के chairman's की जो report होती, working report, so in a way it says के meeting has failed, so India is under a lot of pressure, and India is putting a lot of pressure, I think, to get a consensus, अब चकर यह है कि इसमें spoilers जो है, Russia तो spoil करेगा ही करेगा, it's not going to agree for any negative comment about Russia, Ukraine को लेकर, and मेरे खाल से India को यह भी समझना चाहिए के रश्या कैना तो अब इंडिया is probably going to try with America and say भाई आप जो भी statement Ukraine का, आप इसको ऐसा ना draft करें, ताके वो पूरी तरह से forces, China and Russia दोनों के वो ना खेले, so that is the diplomatic challenge, के अमेरिका और वेस्ट जितना सक्त statement चाहेंगे, Ukraine को उसकी थोड़ी सक्ती कम करे, और रश्या को बोलें, थोड़ी सहन शीलता कहते हैं इंग्लिश में, हिंदी में, सेहन चिलता, अब वेस्टन बुर्शिट की थोड़ा तोलरेंस बढ़ा लें, Russia and communicate आ जाएगा, so that is what India's diplomatic challenge है, के अमेरिका का थोड़ा लाइंग्ज शॉफ्ट करें, रश्या की थोड़ी एक्सेप्टेंस बढ़ा है, and they will have, अब यह बात और है के वहाँ पे bilaterals क्या होते है, that is the key, that's second more important, bilaterals, जी जी पिंग और Biden की होती है नहीं, आपको याद है, पीछले 4-5 महिने से, मुसल्थ से, आपको याद है, लड़कियों के, वह cycle puncture का जो बच्चा काम नहीं करता, जी जे, वह बच्चे को लेटर जो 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 उनको देख्या हो, यासमीन को देख रहा होता था यह लो दो रुपे, वह उस तरह से पहले ब्लिंकन गए, पे यलन गई, जाने यलन, अब राइमोंडों जो कॉमर्स, वह अभी इस पिछले आप्टे, वह बेजिंग जाके आए, आप सवाल यह उठता है, कि इस तरह बच्चे को लिए जी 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 पिंग बाइडन मीटिंग, तो दो ऑपर्चुनिटीज हैं, एक इंडिया में हैं, जी ट्वेंटी की समिट में, फिर सांट फ्रंसिस्को में जो मीटिंग होगी, यह नहीं होती है, इस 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 इंपोर्टन ओकेजिन, मुझे लगता है कि नाट ओली जी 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 पिंग की नहीं, नेंडर मोदी, जी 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 पिंग और जैश्णकर सहाब, मैंद बच्च अब इस लेएड में जाएड जाइड शाइना, और नेंडर मोदी के समझे आप अर्दोगान, जी जी पिंग और बाइडन के साथ बीलाटर जाते हैं, यह तीन तो उसकी इतनी हाइप हेगी, कि कम्यूनिके अगर आया और ना आया तो भी पता नहीं चालेगा, People will not notice because they will be talking about this. So I think Indian diplomats should be working towards getting जितना हाई लेवल की बाइलेटरोस और जितने ज्यादा हो सेके वो औरेंच कर लें. Macron भी होंगे, Shoes भी होंगे, Japan के, Kushida भी होंगे. And the other is के, how to manage Russia, China का. क्योंकि West is obsessed with Ukraine. Ukraine को छोड़ेंगे नहीं, Ukraine, Ukraine, Ukraine करेंगे. मैं तो कहता हूँ कि जड़ा प्लेन भी चेक करें, Biden का land होते हैं. इसमें जिलिंस्की चुपा के ना लेकर आजाए वो जिलिंस्की को. जो बाइडन आपने सूट करेंगे. लेकिन सर, बहुत लंबी हो गई इनकी कहानी, Ukraine और Russia की. कि मेरा तो ख्याल था कुछ दिनों में शयाद ये मामला जो है, ये वा हैंडल हो जाएगा, लेकिन नहीं हो पाया. इनकी एक्सपेक्टेशन ये थी, कि हमने जो हत्यार दिये, जो सैंक्शन्स वगारा किये हैं रॉष्या पर, एक रॉष्या की एकॉनमी क्रंबल हो जाएगी, दूसरा counter-offensive, Ukraine इतनी पिटाई करेगा रॉष्या की, कि पूटिन अपनी रीजीम बचाने के लिए, विल निगो जिसने जो जैमन के फॉरण मिनिस्टर इल्कुल अपना फ्रस्टेशन इजार कर रही है, कि रश्या की एकॉनमी कॉलाप्स नहीं है, उल्टा ग्रो हो रही है, और वो कुशे लो, don't count it, it's not important, ये वार्टान एकॉनमी है, हत्यार बना रहे हैं, इसलिए वो एकॉनमी ग्रो ह परियर है, so the West is frustrated with the fact कि रश्यान एकॉनमी कॉलाप्स नहीं हुई, और दूसरी चीज़ ये है, कि वो उफेंसिफ तो कायका उफेंसिफ कुछ भी नहीं हुआ, उर्की तो अच्छी खा थी, मतलब इनके जितने भी वेपन्स इन्होंने दिये थे, वो सारे के सारे 30-40% डिस् खुद यूक्रेणियन सोसाइटी में अब मुराल डाउन होने लगा है, यह जो काउंटर ओफेंसिफ जो फेल हो रहा है, उससे अगर यूक्रेणियन सोसाइटी में मुराल डाउन हो जागा है, तो वो खुद निकल के भाग जा रहे था, इस हफ़ते नियॉयर्क टाइम्स म एक बड़ा दिल्चस आर्टिकल मेरे एक दोस्त है, उसामा खालिदी साहब, उन्होंने मुझे बिजाया, अंटालिया शहर के बारे में, टर्की में, हजारों कह रहे हैं के हजारों से जादा रैशियन्स और यूक्रेणियन्स दोनों उसी शहर में आगे, मज़े में साथ मे रात में वो दोनों मिलके क्लब्स में डांस वगारा भी कर रहे हैं, यह जो फॉज में ड्राफ्ट कर रहे हैं, हमने भी हमारे सेमिनार्स के लिए एक यूकरेणियन स्कॉलर को बलाया था लेकिन उसको एक्जिट वीजा नहीं मिला, कभी सुना है, अपने एक्जिट वीजा नहीं मिला, मुल्क छोड़के नहीं जा सकारा था, जुरत पढ़ी तो उसको फॉज में बढ़त ही कहा देगे, जो यूकरेण से भी भाग कर आ रहे हैं, फॉज नहीं जॉइन करके, उनकी भी तादाद बढ़ रही है, और जैसा जैसा यूकरेण की उफेंसिव, कांटर प्रफेंसिव फेल होती जाएगी, पॉब्लिक में दी मॉरलाइजेशन बढ़ेगा, यहां पर वीवेकर रामस्वामी ने बड़ा बवाल खड़ा रखा है, मजे का है, के मैं तो उकरेण को नहीं सबूर्ट करूंगा इस तरह, तो यह फोर्सिंग अमेरिकांस तो टॉक लेकिन देमोक्राइट तो चाहते ही नहीं है कि इस ते कोई डिस्कॉर्शन हो, अगर आप किसी डेमोक्राइट एक सेनेटर से, मैंने एक सेनेटर के इंटर्व्यू किया था, कानवसेशन के, as much as it is needed for as long as it takes, यह था अनका, हमेशा तक लड़ेंगे, अगर 200 साल भी जंग चल अब एड वो युक्राइन को देना चाह रहे हैं, he's not very sure के कॉंग्रस पास करेगी, कि रिपॉब्लिकंस कंट्रोल कर चाह, रिपॉब्लिकंस अब अलरी सेट के हम जिलेंस्की को ब्लैंक ब्लैंक चेक नहीं देंगे, लेकिन सार देखते हैं कि यह किस तरह से यह चीजें जो खराब हुई है, और अगर कोई भी बात करें तो सब कह देते हैं, हम क्या करें, रशिया की वार और यह वो, यह सारे बाने कर दिये जाते हैं, लेकिन बाहरा लिंक को कहीं न कहीं तो रोकने की कोशिश करनी चाहिए, मैं आपको बताओं, इंडिया ने जितने पैसे खरच कि किया है, 75 मिलियन डॉलर खरच किते हैं, यहां 75 बिलियन डॉलर दिये हैं अभी तक उक्रें को, so the amount of aid that is going out of the US is huge, लेकिन सर्फ फाइदा नहीं न, उसमें नुक्सान ही है, लोगों की जाने जारी है और पूरी दुनिया को नुक्सान हो रहा है, तो कहीं न, कहीं न, कहीं को बिलकुल, ऐसा ही है, यह, वो तो है, बिल्कुल, इसलिए मैं कहरी हूं कह जो बड़ी कंट्रीज हैं, वो बज़ये, उनको रोकने के और उल्टा, कोई किसी को सपोर्ट कर रहा है, तो कोई किसी को सपोर्ट कर रहा है, जंग से कोई नहीं रोक रहा, सोलर सेल्स जादा नहीं बेटें वहाँ पर आदू मेभी आप मैं मिलके शुरू करेंगे सोलर सेल्स बेचें बहुत हैं लेकिन यह के जाहरे सर अब हर कोई तो नहीं लगा सकता हरे की तो अतनी ताकत नहीं है पब्लिक जो आहम पब्लिक के बिचारे दो दो हजार के या दस सकते हैं कि वह सोलर सिस्टम लगा लेंगे जो काफी एक्सपेंसिव है मतलब मैंने लगवाएं पिछले साल सिर्फ एटी परसेंट कवर करता है क्योंकि जिस तरह मेरा घर है लोकेशन सिर्फ एक तरफ से दूप आती है लेकिन पच्छीस साल का लोन है यानि मैं पचास साल सकते करते रहूंगा उसको तो बैसिकली फैनास मिल गए है तो मैं तो कोशिश कर रहा हूं कि 20 साल के अंदर पे कर दो ताके इंटरस बहुत ही वरना पहले 25 साल साब खाली उसके इंटरस्टी पे करते रहते हैं फिर बात में प्रिंसिपल शुरू होता है बट आइटिंक मतल सब्सक्राइब करते हैं तो हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो वो विचारे क्या करें इसलिए वो रो रहे हैं इसलिए वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं आपको मिडल क्लास के लोग नहीं मिलेंगे जो रोड के पर निकलके बिल जला रहे हैं आपको वो मिलेंगे जो बिचारे उससे भी नीचे लेवल पे रहते हैं मुश्किलों से घर चलाते हैं उनको 40,000 का उनको 50,000 के बिल आएंगे तो हमारे में जो हमारे पाके संगों चला रहे हैं थैंक यू सो मैं सर्थ यापना थैंक यू अर्दू